Hello guys welcome back to my channel और यहाँ पर मैं रिव्यू करने वाली हूँ body fantacy का body spray. ये Vanilla वेरिएंट में है और इसका जो अमाउंट है वो 236 ml है। इसमें एक छोटा वेरिएंट भी आता है 94 ml का, जो कि लगभग तीन सौ रुपये का आता है और ये साढ़े पाँच सौ रुपये का आता है 236 ml। तो जैसे कि आप देख रहे हैं Vanilla वेरिएंट है और आप देख रहे हैं कि मैंने इसको इतना यूज़ भी कर लिया है तो मैं आपको बता पाऊँगी कि ये कैसा है और कब तक स्टे करता है और आपको इसको लेना चाहिए कि नहीं। आप इसका पैकेजिंग कैसा है ये आप देख सकते हैं। ये इसका कैप है और ये स्टर्डी है, ये खुल जाता है और ये अच्छे से बंद भी हो जाता है। ये एक body spray है। body spray क्या होते हैं कि जो आप बॉडी पर खुशबू के लिए स्प्रे कर लेते हो। ये परफ्यूम्स नहीं, आप इसको कपड़ों पर नहीं डालते हो, आप इसको बॉडी पर डायरेक्टली स्प्रे करते हो। अब बात करते हैं इसके स्मेल की। तो इसका जो स्मेल है वो मेरे हिसाब से जो इसका कॉम्पोजिशन है वो बहुत ज़्यादा इसका कॉम्पोजिशन अल्कोहल और वाटर बेस्ड है। तो जब आप इसको स्प्रे करते हो तो बहुत तेज़ अल्कोहल का स्मेल आता है। फिर कुछ दो तीन मिनट बाद वो स्मेल फेड होने लगता है और फिर इसका जो परफ्यूम का स्मेल है वो आता है। और इसका जो परफ्यूम का स्मेल है वो कैसा है, लगभग आप मानिए Vanilla का भी उसमें थोड़ा थोड़ा सा फ्लेवर आता है परफ्यूम में और उसमें थोड़ा सा जो फ्रूटी स्मेल होती है ना, फ्रूटी स्वीट स्मेल वो आती है। और अगर आप, मैं आपको एग्जांपल देने की कोशिश करूँ तो जो बोरो प्लस का स्मेल होता है ना, बोरोलीन, बोरो प्लस, कुछ कुछ ट्वेंटी परसेंट उसका स्मेल प्लस आप Vanilla का हल्का सा स्मेल उसमें से आता है, फ्रूटी फ्रूटी स्वीट स्वीट सा, तो वैसा सा स्मेल होता है। मेरे हिसाब से मुझे ये उतना अच्छा नहीं लगा क्योंकि एक तो उसका अल्कोहल का जो स्मेल होता है वो बहुत अनबियरेबल है और बहुत चीप लगता है जब आप इतना सारा लगा के निकलते हो। और प्लस इसका परफ्यूम का स्मेल भी मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। जब आप इसको स्प्रे करते हैं तो ये जो इसका परफ्यूम का स्मेल है वो भी बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग नहीं है। I think आपकी बॉडी पर तो ये रहता है दो तीन घंटे, लेकिन दूसरे को इसकी कोई स्मेल नहीं आती, आपको ही आएगी, लेकिन वो भी बहुत ज़्यादा देर तक नहीं आएगी, दो तीन घंटे तक ही आएगी, फिर ये बहुत ज़्यादा फेड हो जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और बताइए कि आपको अगला किस प्रोडक्ट का रिव्यू देखना है।